मुसलमान इस ज़मीन को ते हिंदू भाइयों को दे दें।
ram mandir के समर्थन में आए मुसलमान, ram mandir पर मुसलमानों की बड़ी अपील। लोकसभा के बाद एक बार फिर से ram mandir का मुद्दा गर्मा गया है। इसकी बड़ी वजह है बीजेपी का दोबारा से प्रचंड जीत के साथ सत्ता में आना। वैसे भी बीजेपी ram mandir के निर्माण को लेकर दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में यह वादा कर चुकी है, लेकिन फिर भी ram mandir का निर्माण नहीं हो पाया और बीजेपी ने इस बार भी अपने संकल्प पत्र में ram mandir के मुद्दे को सबसे ऊपर रखा है। माना जा रहा है कि जनता ने इस बार भी ram mandir के निर्माण के लिए बीजेपी को वोट दिया है। वैसे तो राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का ये मुद्दा दशकों से सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, लेकिन फिर भी कोर्ट ने कई बार इस मुद्दे के पक्षकारों से इसका आपसी से हल निकालने के लिए कहा है। मगर खबर है कि मुसलमान भी ram mandir निर्माण के लिए मैदान में आ गए हैं और उन्होंने बड़ा ऐलान भी कर दिया है। दरअसल अयोध्या में ram mandir निर्माण के लिए सुप्रीम कोर्ट के आपसी सद्भाव से समस्या का हल निकालने का फैसला और इसके लिए तीन सदस्यीय मध्यस्थता कमेटी के गठन के बाद चौदह जून को बनारस में इसकी पहल हुई और इस पहल को मोड़ दिया All India Forum for Ayodhya Dispute Settlement ने। All India Forum for Ayodhya Dispute Settlement के सदस्य आफ्ताब अहमद खान ने मुसलमानों से अपील करते हुए कहा कि मुसलमान प्यार से उस जमीन को हिंदुओं को दे दें। साथ ही उन्होंने यह अपील करते हुए चार बिंदुओं पर एक प्रस्ताव भी रखा।
चार बातें हैं साहब। ये पहली बात तो ये कि मुसलमान इस ज़मीन को सौहार्दपूर्ण तरीके से, मोहब्बत से, प्यार से हिंदू भाइयों को दे दें। दूसरी बात यह है कि आइंदा कभी जो नाइनटीन नाइन्टी वन का एक्ट है उसकी पालना जो है वो ठीक से हो। उसमें ये ना हो कि आपने एक्ट तो रखा हुआ है मगर उसकी पालना या उसकी अवहेलना अगर होती है तो हम लोगों ने तीसरा उसके अंदर मुद्दा रखा है कि वहाँ का जो एम पी है, एम एल ए हैं, जो जो कि प्रतिनिधि हैं जनता के, उनके ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई होनी चाहिए, डी एम एस पी के ख़िलाफ़ होना चाहिए अगर कोई दंगा भड़कता है, और इस प्रकार की कड़ी कार्रवाई होने से इस प्रकार का सही इम्प्लीमेंटेशन।
तो वही All India Forum for Ayodhya Dispute Settlement के सदस्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद से भी मिलने पहुंचे, जहां उन्होंने इस मुद्दे को कोर्ट से बाहर सुलझाने की बात कही।
यही स्वाभाविक है कि जब समाधान का अवसर आ रहा है, समझौता समिति बना दी गई है और सबसे अच्छा समाधान विवादों में यही होता है कि मिल बैठ के इस मामले को सुलझा लो। जो लोग नासमझ होते हैं उनका समझौता तीसरा आदमी कराता है, कोर्ट कराती है, मध्यस्थ कराता है। इसमें समझौता समिति में तो कोई नहीं है, लेकिन ये अपने समाज के विशिष्ट लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, विद्वान लोग हैं।
अब देखना यह होगा कि All India Forum for Ayodhya Dispute Settlement के सदस्यों की मुहिम इस मुद्दे को सुलझाने में कितनी ठीक साबित होती है। Yudhishthir Upadhyay, V K news.